नमस्कार, Bharat Express UP में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सुमित झा। उत्तर प्रदेश के Ayodhya में वहां आने वाले श्रद्धालुओं को ढेर सारी सुविधाएं दिलाने के लिए सरकार का काम जोरों से चल रहा है। Ayodhya में श्री Ram Mandir निर्माण कार्य तेजी गति से चल रहा है। वहीं अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट का निर्माण भी तेज गति से किया जा रहा है। जनवरी महीने में भव्य श्री Ram Mandir में होने वाली प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से पहले दिसंबर महीने तक Ayodhya में हवाई यातायात सेवाएं प्रारंभ हो जाएंगी। बता दें कि अब तक एयरपोर्ट का पचासी प्रतिशत से अधिक निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। एयरपोर्ट के फेज वन के बाईस सौ मीटर लंबे और पैंतालीस मीटर चौड़े रनवे का काम शत प्रतिशत पूरा हो चुका है और भविष्य में रनवे को तीन हजार सात सौ पचास मीटर तक बढ़ाए जाने की भी योजना बनाई जा रही है, जिसके लिए भूमि अर्जन का काम भी पूरा कर लिया गया है, जिसके चलते अब टर्मिनल का निर्माण कार्य जल्द पूरा करने को लेकर पूरा जोर दिया जा रहा है और इसका निर्माण भी अब अंतिम चरण में है। Ayodhya airport के प्रोजेक्ट प्रभारी राजीव कुलश्रेष्ठ के मुताबिक एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन संजीव कुमार ने शुक्रवार को इसी सिलसिले में Ayodhya International Airport का निरीक्षण कर निर्माण की प्रगति का जायजा लिया और निर्माण कार्य को जल्द पूरा करने के निर्देश दिए। चेयरमैन ने कहा कि डीजीसीए की टीम जल्द यहां के एयरपोर्ट का निरीक्षण करने आने वाली है, ऐसे में उसके मानक के मुताबिक सारी तैयारी पूरी कर ली जाए। एएआई चेयरमैन रनवे से लेकर टर्मिनल और अन्य तकनीकी उपकरणों को देखा, उन्हें निर्माण की प्रगति की पूरी जानकारी यहां के अधिकारियों की टीम ने दी। चेयरमैन ने कहा कि डीजीसीए की टीम जल्द यहां के एयरपोर्ट का निरीक्षण करने आने वाली है, ऐसे में उसके मानक के मुताबिक सारी तैयारी पूरी कर ली जाए। एएआई चेयरमैन रनवे से लेकर टर्मिनल और अन्य तकनीकी उपकरणों को देखकर और अधिकारियों को निर्देश दिया। राजीव कुलश्रेष्ठ ने बताया कि प्रथम फेज के निर्माण का कार्य लगभग पूरा हो चुका है। टर्मिनल का निर्माण भी नब्बे फीसदी पूरा हो चुका है। शेष कार्य भी जल्द पूरा कर लिया जाएगा। उन्होंने बताया कि उम्मीद है कि यहां से फ्लाइट्स मिड दिसंबर के बाद से शुरू हो जाएंगी। उन्होंने बताया कि Ayodhya airport के संचालन के लाइसेंस के लिए डीजीसीए को आवेदन कर दिया गया है। डीएम के मुताबिक एयरपोर्ट के लिए फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी आ गई हैं और एयरपोर्ट के संचालन के लिए लाइसेंसिंग की प्रक्रिया प्रगति पर है। इसकी पूरा होते ही इसी कैलेंडर ईयर में एयरपोर्ट का संचालन प्रारंभ कर दिया जाएगा और इसके साथ ही Ayodhya धाम तक आने जाने के लिए श्रद्धालुओं के आवागमन की उच्च स्तर की सुविधा उपलब्ध होगी। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट पर संचालन प्रारंभ होने से एयरबस ए थ्री ट्वेंटी जैसी एयरक्राफ्ट के लैंडिंग की सुविधा Ayodhya धाम के एयरपोर्ट पर उपलब्ध हो जाएंगी। गौरतलब है कि श्री राम अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट बिल्कुल उसी तरह बनाया जा रहा है जिस तरह श्री Ram Mandir का निर्माण हो रहा है। उसमें भी वही पत्थर लगाए जा रहे हैं और वैसी ही नक्काशी की जा रही है। एयरपोर्ट पर उतरने के साथ ही यात्रियों को Ayodhya श्री राम जन्मभूमि मंदिर का एहसास ही नहीं होगा, बल्कि उसकी झलक भी दिखाई देगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। और भी खबरों के लिए आप देखते रहिए भारत एक्सप्रेस। नमस्कार।